ये एरिया है जो आपका कथित रूप से मलिक का बजीचा कहा जाता है ये जो फुटेज ली गई हैं ये जब 30 तारिक को नोटेस दिये गए थे इंक्रूच्मेंट के लिए एंटी इंक्रूच्मेंट राइब के अंतरगत उस समय के फुटेजेज हैं और इसमें आप लोग ये देख पा रहे होंगे कि ये जो छटों का क्लोज अप है इन छटों पे किसी भी प्रकार के 30 तारिक के दोड़ान कोई पत्थरों की बहुत बड़ी संख्या में मात्रा जमा नहीं दिखाई दे रही हैं ये थार्टियत जब नोटेस सर्व करे गए थे इस एरिया में जो इलीगल इंक्रोच्मेंट्स हैं उस वक्त की फुटेजेज हैं इसमें जो छटें आपको दिखाई दे रही हैं वो एम्टी हैं उनमें कोई बड़ी भारी मात्रा में पत्थरों कजबाव नहीं है इसको बं ये वो फुटेज है जब फर्स्ट टाइम आगजनी शुरू करे गए जब पहली पहली गाड़ी या पहली बाइक को आग लगए गए ये उस वक्त की फुटेज है ये पूरा जो है उस वक्त तक कर डून से विडियोग्राफी बगहरा करी जा रही थी और ये फर्स्ट तब अब तब completely peaceful चल रहा था ये लगभग demolition drive शुरू होने के आधे गंटे बाद का image है नेक्स्ट इसको बंद करो ये जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ये फर्स्ट टाइम की आरजनी की फोटो है जब फर्स्ट आरजनी हुई थी ये थोड़ा सा closer view है वो दूर से था इसको बंद करो नेक्स्ट ले लोग इसको पूरा जना दो इसको दिखाने का मेरा मकसद यह है कि आप इस वीडियो में देख पा रहे होंगे कि यहां ना तो कोई पुलिस पोर्स किसी को प्रवोक कर रही है किसी को भड़का नहीं रही, किसी को मार नहीं रही किसी को किसी भी प्रकार से कोई नुखसान पहुझाने की कोशिश नहीं कर रही है नर्वनेनिस्ट्रेशन के team ना पूरिस की team ये आप माब देखेंगे यह वो मॉब है जो पहली बार इखटा होना उस गली में शुरू हुआ जब आगजनी शुरू करी गई जो पेट्रोल बंप एकना है या किसी दूप्रकार का वाइलेंस है जो शुरू किया गया उस बक्त यह मॉब इखटा हुआ अचानक से यह demolition drive शुरू होने के 45 minutes बाद की footage है इस fully demolition drive शुरू हुआ prevention के लिए force लगाई गई अतिक्रमन की कारवाई के लिए जितनी force required होती है वो लगाई गई लेकिन कुछ अराजक तत्रों के द्वारा unprovoked, unharmed, untouched तरीके से पूरी कारवाई होने के बाद भी बड़ी मात्रा में within half an hour इखटा होकर जो है हमारी जो टीमें है नगरमिगम की उन पर पहला attack किया गया पत्थरों के मात्यम से पत्थर बरसाने शुव करेगे चारों तरफ जो छटे हैं उनके मात्यम से मैंने आपको तीस तारिक के फुटेज दिखाई किसी चत पर कोई पत्थर नहीं था तो जिस दौरान ये सारी विदिक प्रक्रिया चल रही थी जब हम सुनवाई कर रहे थे माननी उचनयाले सुनवाई कर रहा था तो चतों पर पत्थर उस दौरान इखटिक करे गए इसका मतलब it was planned कि जिस दिन भी demolition drive होगी हम उस दिन इस तरह से forces को attack करेंगे इस तरह से demoralize करने की कोशिश करेंगे state machinery को तो पत्थरों का attack हुआ जब हमारी team पीछे नहीं हटी हमने demolition drive को जारी रखा हमारे officers ने उसके बाद जब पहली जो पहली mob जो आई पत्थरों के साथ उनक इसरी माँ बाई जिनके हाथों में petrol bomb थे जो फ्यूल होता है उसकी plastic की bottles थी उसमें उन्होंने आग लगा लगा कर फैकी आप लोगों ने वीडियोस में भी वीडियो footage में भी देखा आप लोग अभी तक सब cover भी कर चुके हैं ये फैका गया ये भी unprovoked था बिलकुल का force इस्तेमाल करना शुरू भी नहीं किया था देवर busy in demolishing the structure परिसंपतियों के नुकसान में मुख्य रूप से जो थाना है वो completely damage हुआ है थाने में हाला कि किसी को गुसने नहीं दिया गया उसको safe किया गया लेकिन उसके जो खिड़की दरवाजे हैं वहाँ जो furniture है वहाँ जो अन्य सामान है इवन पीछे से माग के द्वारा तोड़े और घंसे भी उसको तोड़ने की पोशिश करी गई थाने को तो वो एक नुकसान है उसके अलावा जितनी भी हमारे vehicle थे administration की जितने गाडिया थी वहाँ पर जो नगर निगम की JCBs थी वहाँ कि जो हमारे अधिक कर्मचारी जिन बाइक और वहिकल्स के माग्यम से वहाँ गय थे उनको जलाया गया है कुछ सारवजे नेकंबसें पर जलाई गई है वहचान सुनिश्चित करी जाएगी और जितना स्ट्रिक्ट एक्षन हो सकता है लिया जाएगा ये कम्यूनल नहीं था इसको कम्यूनल ना बनाया जाए इसको सेंसिटिव ना बनाया जाए किसी भी दूसरे कम्यूनिटी ने या किसी भी पर्टिकुलर कम्यूनिटी ने ना तो retaliate किया इस चीज़ को लेकर ना ही कोई ऐसा धार्मिक जो है symbols जो है उनको प्रतमबार attack किया गया एक घटना अमारे सामने जरूर एक मंदर के सामने आग जनी की आई लेकिन वो चुटपुट घटना हैं ये state machinery को challenge करने की कोशिश थी राज्य सक्ता को और कानून व्यवस्था को challenge करने की कोशिश थी इसको इसी के रूप में देखा जाए इसी के रूप में निप्टा जाएगा हम लोग assessment करा रहे हैं सभी परिसंपत्यों का शाम को फिर briefing करेंगे जो भी update शाम तक की होगी आपको दी जाएगी और आपको ब्रीफ करते हैं force हमारा जो maximum यूज हुआ वो थाने के protection में यूज हुआ बाकी जगे पर जादा force यूज करे बिना सर्फ अपने आपको assert करते हुए अपने आपको protect करते हुए ही अरिया को बचाया गया जैसे ही ठाने से इन लोगों को disperse किया गया जो अराजक तत्वत है और वहाँ उपद्रव मचा रहे थे और लोगों की जान लेने की कोशिश कर रहे थे ठाने से disperse करने के तुरंत बाद एक शेतर पढ़ता है गानी नगर आप सब लोग जानते हैं इस mob के द्वारा उस शेतर को घेर लिया गया जानी नगर के शेतर में मिश्रित आबादी है वहाँ सभी धर्मों के सभी communities के लोग रहते हैं कोई एक विशेश समुदाय वहाँ निवास नहीं करता है उस शेतर को घेरा गया उससे भी terrorize करने की जो है कोशिश करी गई स्टेट मशिंडरी को भी और वहाँ रहने वाले स्थानिय निवासियों को भी उसके उसको प्रोटेक्ट उसके बाद हमारा क्योंकि reinforcement भी आ गया था हमारी बहुत सारी P.S.E. आ गई थी पेरा मिलिटरी पोर्सस आनी शुरू हो गई थी तो हमारे पहला priority था थाने को प्रोटेक्ट करने के बाद कि हम गांधी नगर में किसी प्रकार का अराजकता ना होने दे हमने उसको प्रोटेक्ट किया वहाँ किसी प्रकार की कोई जन हानी नहीं होने दी वहाँ किसी प्रकार का बहुत अतिरिक्त फोर्स यूज करे बिना किसी भी प्रकार के जो है एक्सेस फोर्स के उसको कंट्रोल करा गया बनबूल पुरा से मौद क्योंकि भारी मात्रा में निकल रहा था तो हमारी टीम का जो पूरा प्रयास रहा एसेसपी मेरे साथ बेटे हुए है इनकी फोर्स ने काफी धहर्य का परिचे दिया वहा पूरा प्रयास रहा कि हल्दवानी का जो में शहर है उसको बचाया जाए उसमें किसी भी प्रकार से मौब का इंटर ना होने दिया जाए जो प्रभावित शेत्र है उसको लिमिट किया जाए उसको लिमिट किया गया लगभग पूरा ही प्रशाशन पूरी पुलिस फोर्स इस काम में लगी हुई थी कि हल्दवानी के अन्य शेत्रों में बनबूर पुरा का प्रभावित शेत्र छोड़कर अन्ने किसी शेत्र में किसी भी प्रकार की रिटालीएशन में या किसी भी अन्ने रूप से कोई घटत ना हो तो हमको Krishna Hospital से दो Bodies की सूचना मिली थी और STH से दो Bodies की सूचना मिली थी उसके आधार पर प्रारंबिक सूचना चार की दी गई थी जिसके साथ ये कहा गया था कि इसको verify करा रहे हैं जब बाद में उसको verify करा गया तो ये निकल कराया कि Krishna Hospital ने उनको entertain नहीं करके क्योंकि broad dead थे STH में भेज़ दिया था तो वो ही दो bodies जो है वो कृष्णा में भी count हुई और STH में भी उसके कारण ये चार का confusion create हुआ अभी तक जो official information है वो दो